हेलो स्टूडेंट, सभी लोग का स्वागत है फिर से इस चैनल पे। तो कल की क्लास में हम लोग यही देख रहे थे कि प्रतिरोध का नियम, तो वीडियो थोड़ी लंबी हो जा रही थी इसलिए वीडियो को वहीं पे रोकना पड़ा था, इसलिए आज हम उसको कंटिन्यू करेंगे। तो प्रतिरोध के नियम में हम दो चीज़ देख चुके थे कि क्या पहला था हमारा, पहला हमारा था कि अगर कोई कंडक्टर का कंडक्टर है उसका जो प्रतिरोध है वो क्या होता है, वो डिपेंड करता है या फिर जो भी है उसकी लंबाई के अनुक्रमानुपाती है, जिसको आर प्रोपोर्शनल एल लिख सकते हैं हम। पहला तो ये हम लोग का क्लियर हो चुका था। उसके बाद दूसरा हमारा आता है, दूसरा हमारा था कि जो हमारा प्रतिरोध है वो हमारी प्रतिरोधकता पर निर्भर करती है, क्योंकि आ, कल की वीडियो ही मैंने क्लियर कर दिया था कि जो प्रतिरोध है उसका एक प्रॉपर्टी है, जैसे हमारी आपकी कोई गुण होती है वैसे प्रतिरोध का भी एक गुण है, उस गुण को हम प्रतिरोधकता कहते हैं। और जो प्रतिरोध अब सभी लोग अपने गुण पे ही निर्भर करते हैं, जैसी उसकी गुण, जैसी जिसकी गुण होती है उसी हिसाब से वो बिहेव करता है या फिर वैसे वो बोल करता है। तो दूसरी चीज़ ये हो गई हमारी क्लियर कि हमारी जो रेजिस्टेंस है वो हमारी प्रतिरोधकता पर निर्भर करती है। प्रतिरोधकता हमारे रो से दिखाई जाती है, ये पी नहीं है, इसको क्लियर रख लीजिएगा आप लोग। पी लिखा है मैंने, इसको पी नहीं बोलते, रो बोलते हैं, रो बराबर रेजिस्टिविटी। तो आर प्रोपोर्शनल रो लिखा है। अब प्रोपोर्शनल को हटाने के लिए हमने क्या कर दिया है, एल बाई ए लगाया है, जिसको एज ए कांस्टेंट किया है। इतना मेरे ख्याल से कल तक की क्लास में आपको क्लियर हो गया होगा। तो हम लोग आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि कुछ और फैक्टर हैं भी या नहीं। हाँ, एक फैक्टर और है। अब यहीं से उसकी अगले फैक्टर को अगर हम देखें तो अगला फैक्टर यहीं से निकल के आता है। देखिए अगला फैक्टर यहीं पे इसका निकल के आता है कि तीसरा पॉइंट है, किसी चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई, उसकी पदार्थ की प्रतिरोधकता पर अनुप्रस्थ का क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यानी कि अगर देखिए यहाँ पे जो हमने अगर मान लिया जाए कि हमारी प्रतिरोधकता है आर प्रोपोर्शनल बोल रहे हैं व्युत्क्रमानुपाती वन बाई ए लिख सकते हैं। और यहाँ पे हमने क्या किया है, R proportional L by A लिया है, एज ए कांस्टेंट माना था, एज ए कांस्टेंट माना था। तो क्या करते हैं हम यहाँ लिख सकते हैं ना व्युत्क्रमानुपाती, क्योंकि अगर हम एल को, अगर एल की वैल्यू कुछ ना हो तो आर एल की वैल्यू अगर वन मान लिया जाए तो वन बाई ए हो गया। तो क्या ये आर के व्युत्क्रमानुपाती हुआ, क्लियर हुआ आप लोग को कि अब अगला जो हमारा स्टेटमेंट बन गया है कि जो हमारा प्रतिरोध है वो क्या है, अनुप्रस्थ का क्षेत्रफल पे और लंबाई पे निर्भर कर रहा है। क्योंकि अभी आगे थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगी जी जब हम प्रतिरोधकता के डेफिनेशन को देखेंगे कि प्रतिरोधकता का डेफिनेशन क्या है। तो यानी कि हमारी अगर देखें कि फैक्टर रेजिस्टेंस का फैक्टर तो पहला आर अनुक्रमानुपाती एल है, दूसरा अगर हम फैक्टर देखें तो आर प्रोपोर्शनल रो है या आर बराबर रो एल बाई ए। ये फार्मूला कई बार एग्जाम में पूछ चुका है, जेई में भी और फिर आपके सेमेस्टर एग्जाम में भी बहुत बार क्लियरली पूछ चुका है ये। तीसरा इसमें पॉइंट आता है R proportional L by A, sorry R बराबर या फिर आर प्रोपोर्शनल कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे तीनों चीज़ याद रखने की ज़रूरत है कि हमारा depend factor, factor of resistance, तो फैक्टर ऑफ रेजिस्टेंस हमारा क्या है, वो हमें याद करने की बहुत ज़्यादा याद नहीं करना है या फिर रटना नहीं है, बस हमारे दिमाग में रखना है कि अगर कोई कंडक्टर है, उसका लंबाई है, उसका क्रॉस सेक्शन एरिया है, तो ये सब किस पर डिपेंड करेगा, ये हमारा प्रतिरोध उन सब पे डिपेंड करेगा। जैसे मान लेते हैं अगर ये कोई हमारा एक कंडक्टर है, इसकी कोई क्रॉस सेक्शन एरिया होगी, ये इसकी कुछ लंबाई होगी, तो ये क्या होगी, क्लियर हमें एक व्यू मिल जाती है या फिर क्लियर हमें ये पता चल रही है कि हमारा जो प्रतिरोध है वह लंबाई पे निर्भर हो रहा है, क्रॉस सेक्शन एरिया पे निर्भर हो रहा है, प्रतिरोधकता पर निर्भर हो रहा है। प्रतिरोधकता पर तो निर्भर होगा ही क्योंकि वो उसकी प्रॉपर्टी है। आगे देख लेते हैं कि आगे कौन सा पॉइंट है। नोट्स हिंदी इंग्लिश दोनों में है, अगर आपको नो पीडीएफ चाहिए तो कमेंट कीजिएगा कि आपको पीडीएफ मिल जाएगा। अब अगली चीज़ आती है, ठीक है, अभी तक तो हमने प्रतिरोधकता की बात की, प्रतिरोधकता प्रतिरोधकता को बोल रहे हैं बार बार। अब प्रतिरोधकता होता क्या है उसको जानना और ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, क्योंकि आगे क्या है कि हर जगह हमको प्रतिरोध, प्रतिरोधकता ये सब सब आते रहेंगे, तो हमें ये जानना जरूरी। प्रतिरोध तो क्लियर है सबको, प्रतिरोधकता भी हाँ क्लियर है। एक वर्ड में अगर बोलना चाहे तो हम बोल सकते हैं कि ये क्या है, प्रतिरोध की प्रॉपर्टी है, प्रतिरोध का गुण है। लेकिन क्या किसी के गुण से कि थोड़ी हमको उसके गुण को भी बताना होता है। जैसे हमने बोल दिया कि ये बहुत अच्छे हैं, लेकिन अच्छे क्यों हैं, उनकी एक प्रॉपर्टी भी तो है, आखिर अच्छे क्यों हैं, वो बताना हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखते हैं इसकी डेफिनेशन को क्या लिख सकते हैं या फिर क्या कर सकते हैं। लिखा है यहाँ पे, किसी पदार्थ की प्रतिरोधकता उस पदार्थ के प्रतिरोध के तुल्य है जिसकी लंबाई एक मीटर तथा अनुप्रस्थ काट भी एक वर्ग मीटर हो, विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता के लिए। सिंपल है, कोई बहुत ज़्यादा इसमें भी देखिए प्रतिरोधकता, रेजिस्टिविटी, प्रतिरोधकता की बात करें तो यहाँ पे बोल रहा है कि मान लीजिए ये कोई कंडक्टर है, इसकी जो लंबाई हो वो एक मीटर हो और जो अनुप्रस्थ काट क्षेत्र पर एक वर्ग मीटर हो, तो वो हमारा प्रतिरोधकता है। अरे बिल्कुल है, क्रॉस सेक्शन एरिया है तो उसकी यूनिट हमारी पता है कि वर्ग मीटर होती है। तो अगर किसी भी कंडक्टर के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हमारा एक वर्ग मीटर है और उसकी पूरे कंडक्टर की लंबाई अगर एक मीटर है तो हमारी प्रतिरोधकता कहलाती है। कुछ भी अगर ये मान लीजिए कि अगर ये दो मीटर है तो ये दो मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ये दस है तो ये दस मीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो कोई भी हमें रटने की ज़रूरत नहीं है इसमें कि हाँ रटना है या फिर कुछ। तो प्रतिरोधकता मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा। प्रतिरोधकता क्या है, प्रतिरोधकता को एकदम याद रख, बिल्कुल दिमाग में फिक्स रखिएगा कि क्या होती है और रेजिस्टेंस क्या होती है, क्योंकि ये सब आगे जाके थर्ड ईयर सेकेंड ईयर तो समझ रहा होगा, फर्स्ट ईयर को लग रहा होगा कि छोटा छोटा डेफिनेशन है, कभी भी याद कर लेंगे, लेकिन हमें याद नहीं करना, उसको समझना है कि आखिर ऐसा क्यों है। यहाँ पे क्लियर हो चुका है।
प्रतिरोधकता क्या है वो क्लियर हो गया है आप लोग का। एक बार नोट्स का अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो आप लोग ले सकते हैं। फार्मूला पिछले ही में हो गया है कि जब हमने ओम का आर सॉरी राज प्रतिरोध का नियम पढ़ा है तो ही मैंने बोल दिया कि आर हमारा जो रेजिस्टेंस डिपेंड किस पे होता है, रो पे। तो R proportional rho L by A होता है, यहाँ से रो आ, हम फार्मूला निकाल सकते हैं। एक चीज़ और याद रखिएगा आप सभी लोग कि हमारा जो प्रतिरोधकता है उसको हम एक नाम और विशिष्ट प्रतिरोध से भी जानते हैं, जिसको अंग्रेजी में स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बोलते हैं। तो ये याद रखिएगा कि जो हमारा प्रतिरोध होता है, तो ये चीज़ फार्मूला हमेशा दिमाग में याद रखने वाली बात है। हाँ, यूनिट भी इसका थोड़ा दिमाग में आप रखिएगा कि यूनिट क्या होता है। इसकी यूनिट ओम मीटर होती है। अब हमारी रेजिस्टेंस की जो हमारी होती है, रेजिस्टेंस का क्या होता है, रेजिस्टेंस का ओम होता है, और इसकी प्रॉपर्टी रेजिस्टिविटी तो इसका ओम मीटर हो जाएगा। ये याद रखिएगा, यूनिट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यूनिट हमें याद करने की भी याद नहीं करना पड़ेगा अगर आप थोड़ा सा ध्यान देते हुए चल रहे हैं, वीडियो को अगर अच्छे से देख रहे हैं, सुन रहे हैं अगर आप, तो मेरे ख्याल से याद करने की ज़्यादा ज़रूरत है ही नहीं। हाँ, लेकिन नोट्स अपना प्रिपेयर कर लीजिए, क्योंकि नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर नोट्स अब आपके पास रहता है तो हमें बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है या फिर बहुत ज़्यादा हमें कारगर होता है। कभी-कभी हमें एग्ज़ाम है तो एग्ज़ाम के एक दिन पहले हम नोट्स देख लेते हैं या फिर कुछ भी है तो फिर बहुत अच्छे से एक सटीक हमारी व्यू आ जाती है हम लिखने में, या फिर हमारे पास वर्ड्स बहुत अच्छे से आ जाते हैं। अब देखते हैं कि अगला हमारा जो पॉइंट है क्या है। अगला पॉइंट हमारा है चालकत्व, कंडक्टेंस। अब कंडक्टेंस क्या है, कंडक्टेंस के बारे में जानते हैं, कंडक्टेंस क्या होता है। कंडक्टेंस यानी कि चालकत्व, हिंदी में चालकत्व बोलते हैं, अंग्रेजी में कंडक्टेंस बोलते हैं। अब जैसे कि आपने देख लिया कि एक प्रतिरोध की बात हम लोग किए हैं, मतलब जब से स्टार्ट हुआ है basic electrical engineering तब से हम लोग प्रतिरोध ही बात कर रहे हैं। तो प्रतिरोध का सेम उल्टा होता है कंडक्टेंस। तो आप लोग के दिमाग में तो आई होगा, आ गया होगा कि अगर प्रतिरोध हमारे वैद्युत धारा का विरोध करता है तो चालकत्व क्या करेगा? चालकत्व हमें एक सुगम पथ प्रदान करेगा धारा को बहने के लिए, यानी कि करंट फ्लो होने के लिए एक गुड बोल दे या फिर सर्कुलर पाथ अगर हमें फ्लो हो रहा है, मतलब मिल रहा है, तो उसको हम बोल सकते हैं कि कंडक्टेंस। यानी कि सिंपल है कि अगर रेजिस्टेंस किसी भी कंडक्टर में धारा का विरोध करता है तो चालकत्व क्या करता है, उसको सपोर्ट करता है। यानी कि।